jaiguruji संगत जी, ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, आज का जो सत्संग है वो बहुत ही स्पेशल है। चंडीगढ़ से एक संगत जी ने ये शेयर किया था, जो कि मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। इसमें उन्होंने बताया है कैसे उन्होंने नर्क से स्वर्ग तक की दिव्य यात्रा की है। उनका कहना ये है। चलिए देखते हैं क्या बताया उन्होंने अपने सत्संग में। गुरु जी से मिलने के बाद मैं नर्क से स्वर्ग तक की दिव्य यात्रा करी है। मेरी समस्याएँ मेरे विवाह के तुरंत बाद ही प्रारंभ हो गई थी। मेरी पत्नी गीता को कष्टदायक अस्थमा रहता था। वह रात रात भर सो नहीं पाती थी और घबराई रहती थी, क्योंकि उसकी मां भी अस्थमा से पीड़ित रहती थी। अतः उसे पता था कि इस रोग की पीड़ा कैसे कैसे रूप धारण कर सकती है। जैसे ये कम नहीं था, मेरी बेटी तान्या को भी दमा हो गया। पूरा परिवार परेशान रहता था। उनकी औषधियों के लिए मैं बाजार के चक्कर काटता रहता था। उनका आहार बहुत ही संतुलित रहता था। वह अति क्षीण हो गए थे। उनके शरीर और मुंह का रंग काला पड़ गया था। फिर इस दास को गुरुजी के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त हुआ। केवल गुरुजी को ही हमारी नारकीय जीवन का ज्ञान था। वह असंभव को संभव कर सकते थे। इस प्रकार गुरुजी के मात्र कल्याण कर दिता कहने से गीता और तान्या दोनों स्वस्थ हो गए। किसी ने मेरे से पूछा कि किसी के कल्याण कर दिता कहने मात्र से कोई असाध्य रोग रोग से कैसे मुक्ति प्राप्त कर सकता है। वास्तव में मनुष्य के लिए यह संभव नहीं है, पर गुरुजी तो स्वयं ईश्वर हैं और ईश्वर वह कर सकता है जो सामान्यतः सबके लिए संभव नहीं है। गुरुजी के आशीष सर्व फलदायी हैं। अपनी पत्नी और पुत्री के स्वस्थ होने के पश्चात मुझे लगा कि मैं स्वर्ग में हूं। थोड़े दिनों बाद मुझे फिर गुरुजी की सहायता की आवश्यकता पड़ी। 5 अगस्त 2004 की रात्रि को मेरी छाती में पीड़ा होने लगी। चिकित्सक के पास जाने पर उसने प्राथमिक चिकित्सा देकर मुझ, मुझे घर लौटकर पूर्ण विश्राम करने को कहा। प्रातःकाल उठने के आधे घंटे बाद वेदना पुनः आरंभ हो गई। उसके साथ ही बाईं भुजा में भी पीड़ा थी। सब लक्षण हृदय रोग के थे। चिकित्सक ने फिर प्राथमिक उपचार देकर मुझे लुधियाना के हीरो हार्ट सेंटर में ईसीजी करवाने के लिए भेज दिया। मैंने अपने एक मित्र से मुझे गुरुजी के पास ले जाने की विनती करी। अगले दिन 6 अगस्त को उन्होंने मुझे गुरुजी का चित्र दिया। मेरी वेदना तुरंत समाप्त हो गई। 7 अगस्त को चिकित्सकों ने परीक्षण करने पर देखा कि मेरे हृदय की 2 धमनियां बंद थी और उन पर शल्य चिकित्सा करी। उसी दिन संध्या को मेरी हृदय गति रुक गई। मुझे मृत घोषित कर दिया गया।
तदापि चिकित्सकों की इस घोषणा के बाद मुझे पुनः चेतना आ गई। मुझे ये ज्ञान नहीं है कि कितना समय बीत गया था। चिकित्सकों को झटका तब लगा जब मैंने उनको मेरा नाम और पते से संबंधित प्रश्नों के उत्तर दिए। यह देखकर कि मैं उनके प्रश्नों के उत्तर दे रहा हूँ, वे मुझे तुरंत शल्य कक्ष में ले गए। उन्हें स्वीकार किया कि मैंने उन्हें अत्यंत भयभीत कर दिया था। मुझे पता है कि मैं आज गुरुजी के कारण जीवित हूँ। मृत होने के पश्चात केवल ईश्वर नवजीवन प्रदान कर सकते हैं, अतः गुरुजी ईश्वर हैं। शीघ्र ही चिकित्सकों ने पूछा कि मैं चिकित्सालय में क्या कर रहा हूँ, क्या मुझे घर नहीं जाना? निश्चित ही मुझे जाने की उत्सुकता थी। संगत के दो सदस्य और मित्र, श्री नरेंद्र और उनकी पत्नी मुझे दिल्ली से मिलने आए। उस समय तक मैं काफ़ी स्वस्थ था और घर आ गया था। दो सप्ताह के बाद मैं गुरुजी को अपना आभार प्रकट करने दिल्ली गया। गुरुजी के यहाँ मैंने चिकित्सकों के खान पान के परामर्श की अवज्ञा कर लंगर ग्रहण किया। मैंने टिक्कियाँ और गोलगप्पे प्रसाद के रूप में खाए। अब मैं पूर्णतः संतुष्ट और स्वस्थ हूँ। मैं गुरुजी की कृपा से ही लिख पा रहा हूँ। गुरुजी से मिलने के पश्चात मुझे प्रतीत होता है कि मुझे इस संसार में सब कुछ प्राप्त हो गया है। मैं अति प्रसन्न और चिंता मुक्त हूँ। गुरुजी ने मुझे अपने अनेक अन्य रूपों में भी दर्शन दिए हैं। अनेकों बार उन्होंने ऐसे असंभव दृश्यों के दर्शन कराए हैं जो सामान्यतः नहीं दिखते। एक दिन जब मैं गुरुजी के पास बैठा था तो गुरुजी मेरे सिर से मेरे शरीर में प्रवेश कर गए। मैंने सोचा कि थोड़ी देर में वे बाहर आ जाएँगे, पर ऐसा नहीं हुआ। जैसे ही ये विचार मेरे मन में आया, मैंने देखा कि वह बाहर आए और उन्होंने शिव रूप धारण कर लिया। माँ गंगा ने उनके केशों में निकलकर मेरे शरीर में प्रवेश किया। उसके पश्चात उनके शरीर से शेष नाग ने निकलकर इस दास के कपाल से प्रवेश किया। शेष नाग ने ओम और ओम नमः शिवाय मेरे पूरे शरीर पर लिख दिया। शेष नाग ने मेरे शरीर से स्टंट भी निकालकर बाहर फेंक दिया। अब वह मेरे शरीर और हृदय की देखभाल करते हैं। गुरुजी ने मुझे बताया, गुरुजी ने मुझे बताया कि शेषनाग सदा मेरे शरीर में रहेंगे। फिर उन्होंने एक चाकू निकालकर मेरा त्रिनेत्र बनाया और वहाँ पर बैठ गए। मेरे पैर काट कर नए पैर लगाए, जिन पर ओम नमः शिवाय अंकित था, और कहा कि ये वही जाएँगे जहाँ पर सब ठीक रहेगा। फिर उन्होंने मेरे चक्षु निकालकर वहाँ पर मयूर पंख से ओम लिखा और कहा कि यह केवल अच्छा देखेंगे, बुरा नहीं। गुरुजी सदा मेरे साथ रहते हैं। हम अपने परिवार के सदस्यों और मित्रों को छोड़ सकते हैं, पर गुरुजी हमारे साथ रहते हैं। वे हमारी समस्त चिंताएँ दूर कर हमें आनंद प्रदान करते हैं। गुरुजी इस जीवन में मेरे सब कुछ हैं, मेरे पिता, माता, मित्र। मैं उनके बिना नहीं रह सकता। मैं स्वयं अपने आप को, अपने बच्चों को उनके चरणों में समर्पित करता हूँ। मैंने जब भी चाहा है, गुरुजी ने मुझे शिव रूप में दर्शन दिए हैं और उनसे माँ गंगा ने मेरे सिर में प्रवेश किया है।
एक बार गुरुजी ने शिव रूप में मेरे ऊपर त्रिशूल फेंका, जिसने मेरे शरीर को भेद कर उसके सब और एक त्रिकोण बना दिया। गुरुजी ने कहा कि वह सदा मेरे साथ रहेगा। कुछ अंतराल बाद गुरुजी ने मेरा हृदय निकालकर एक नया हृदय दिया और कहा, अब कहीं कोई समस्या नहीं होगी। पिछले वर्ष सतारह मई 2006 को मुझे स्वप्न आया कि दो यमदूत श्वेत वस्त्रों में मेरे पास आए। वह कह रहे थे कि मेरा समय समाप्त हो गया है और साथ चलने के लिए कहा। तुरंत गुरुजी प्रकट हुए, उन्होंने यमदूतों को कहा कि मैं उनके साथ नहीं जा रहा हूँ। यमदूतों ने गुरुजी को कहा कि वे मुझे ले जाने आए हैं। गुरुजी ने उनको कहा कि यद्यपि मेरा समय समाप्त हो चुका है, मैं अभी पृथ्वी लोक पर और रहूँगा। उन्होंने उन्हें जाने को कहा और वह चले गए। मेरे बिना मैं उठा और समय देखा तो रात्रि के एक पैंतालीस बज रहे थे। मेरा हृदय पैंच की भांति कसा हुआ था। गुरुजी ने पुनः मेरे जीवन रक्षा करी थी और मैंने उनका धन्यवाद किया। उन्होंने मुझे बार बार जीवन प्रदान किया है। मेरी उनसे विनती है कि वह सौ जन्मों तक मुझे अपने कमल चरणों में स्थान दें और मैं उनकी अभिलाषा के अनुसार कार्यरत रहूँ। मैं अपने आप को उन्हें सुपुत्र करता हूँ। मुझे उनके साथ अपनी अनुभूतियों का अधिक ज्ञान नहीं है। जब भी मैं उनकी ओर देखता हूँ, मुझे आकाश से उनके दिव्य रूप पर गुलाब की पंखुड़ियाँ गिरती हुई दिखाई देती हैं। मैं उनकी दया से नर्क से स्वर्ग तक गया हूँ और प्रार्थना करता हूँ कि मैं उनकी आशा के अनुरूप कार्य करता रहूँ और किसी भी कारण कभी विचलित न हूँ। बहुत ही प्यारा सत्संग था ये। चंडीगढ़ से अंकल जी का। संगत जी, इतना अच्छा सत्संग कि पूरी की पूरी फैमिली जो है वो प्रॉब्लम में थी, हेल्थ इश्यूज थे। उन हेल्थ इश्यूज को किस तरह से गुरुजी ने ठीक किया और जो अंकल जी हैं, अंकल जी को किस प्रकार से उन्होंने पूरे दर्शन दिए हैं, हर जगह दिखाई है, हर किसी के दर्शन करवाए हैं, मतलब अब उनके अंदर ही वो हैं, इसीलिए उन्होंने अपने आप को पूरा समर्पित करने के लिए कहा है। ये जो पुरानी संगत है, उनको जो एक्सपीरियंसेस हैं वाकई ही बहुत अच्छे हैं। अगर कोई भी सत्संग ये सुन रहा है तो कोई भी पुरानी संगत है जो गुरुजी को लाइव देख चुके हैं, प्लीज़ अपना सत्संग हमसे ज़रूर शेयर करें। हम अपने आप को बहुत ही आभारी मानेंगे उसका, उस संगत जी का, जिन संग जो संगत जी हमसे अपना satsang share करेंगे। हमें बहुत ही अच्छा लगता है जब कोई भी पुरानी संगत हमें गुरु जी के लाइव दर्शन के बारे में, उनके एक्सपीरियंसेस उनके साथ जो वहाँ पे हुए जब वो थे हमारे इस, इस रूप में, इंसान के रूप में थे, तो ह्यूमन बीइंग के रूप में थे, तो अगर वो हमसे शेयर करना चाहते हैं प्लीज़ ज़रूर शेयर करें। हम ज़रूर वेट करेंगे और हम शेयर भी करेंगे और हम अपना बहुत ही आभारी मानेंगे उस पर्सन का जो हमसे शेयर करेंगे। संगत जी कहते हैं कि हमेशा कि आप जब उनको समर्पित कर देते हो अपने आप को, तो वो खुद ही देखते हैं क्या करना है। एक शांति की अनुभूति होती है, सुकून की अनुभूति होती है जब हम उनके पास बैठते हैं। और जब वो हमारे साथ जुड़ जाते हैं, हम उनके साथ जुड़ जाते हैं, हम उनको एक वक्त देकर हम उनके मूल मंत्र करते हैं, सत्संग करते हैं, सुनते हैं तो हम अपने आप को बहुत ही सुकून भरा महसूस करते हैं, हल्का महसूस करते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को ऐसा लगता है पता नहीं कैसे निकल रही हैं, आराम से हर चीज़ आती है, प्रॉब्लम्स चली जाती हैं। तो मैं इतना ही कहना चाहूँगी, जो कि मैंने सुना है कि सत्संग जितना हम सुन रहे हैं किसी का या हम कर रहे हैं, उससे भी हमारे, हमें एक दवा के रूप में वो काम करता है, हमें ठीक करता है। और मैंने अभी पीछे ही मुझे किसी ने एक इंफॉर्मेशन दी थी इस बारे में भी कि जैसे हमारे घर में छोटा सा स्वरूप है, चाहे बड़ा स्वरूप है गुरुजी का, हमें उस स्वरूप को एक फोटो नहीं मानना चाहिए। हमें उस स्वरूप के आगे दो या तीन मिनट ज़रूर बैठना चाहिए। जो वाइब्स हैं, अभी जो कल मैंने एक संगत जी ने बताया कि गुरुजी स्कैन कर लेते हैं, अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसको दूर कर देते हैं, अगर हम अपना वक्त उनके साथ स्पेंड करते हैं तो। दूसरी बात, मूल मंत्र की बात होती है। मूल मंत्र जो है, गुरुजी का जो मंत्र जाप है, वो करते रहने से भी हमें बहुत ही सुकून मिलता है, शांति मिलती है और हमारी प्रॉब्लम्स दूर होती हैं। तीसरी बात, शुक्राना, जो कि सत्संग के रूप में भी आप कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आप अपना सत्संग जो है वो यूट्यूब पे ही शेयर करें, ऐसा नहीं है। अगर आप कहीं लाइव सत्संग पे गए हुए हैं, आप वहाँ पर भी अपना satsang share कर सकते हैं। इन केस आप नहीं कर पा रहे और करना चाहते हैं, घर बैठ के आप नहीं जा पा रहे हैं, तब आप किसी के थ्रू, जैसे कि हमारा चैनल है या किसी और का है गुरुजी के नाम से, आप कर सकते हैं। ये गुरुजी हैं जो शुक्राना सत्संग करवाते हैं। हम इंसान कुछ नहीं कर सकते, वही चाहते हैं तो वो शेयर करवाते हैं। कहाँ करवाना है, कैसे करवाना है, वही करवाते हैं। और शेयर करना सत्संग का मतलब यही है कि जो एक्सपीरियंसेस आप, जो मिरेकल्स आप गुरुजी के साथ फील कर रहे हैं, उन मिरेकल्स को आप किसी के साथ डिस्कस करो, उन्हें बताओ, उनसे शेयर करो, इसी को सत्संग कहा जाता है। यहीं पे मैं अपनी वाणी को प्रणाम, मैं विराम देती हूँ। और संगत जी, कोई भी भूल चूक मुझसे हो गई हो बोलने में तो मुझे माफ़ करना। और बहुत ही प्यारा सत्संग है। jaiguruji, shukrana guruji, ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। jaiguruji, shukrana guruji.